हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो हमारा कंप्यूटर मॉनिटर होता है उसमें टीवी को कैसे चालू करें। तो इस चीज़ के लिए इम्पॉर्टेंट दो चीज़ें मार्केट में उपलब्ध होती है। एक को हम कहते हैं टीवी ट्यूनर और दूसरा होता है converter. टीवी ट्यूनर गाइस थोड़ा महंगा होता है और converter उससे सस्ता होता है। तो हम देखेंगे आज AV to VGA converter के बारे में। ये हमारे पास ये converter है। तो सो गाइज़ ये हमारा VGA converter है। इसको अब हम अनबॉक्सिंग करेंगे। ये देखिए, यही हमारा AV to VGA converter है। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ AV के ऑप्शंस दिए हैं और ये VGA का यहाँ दिया है और ये ऑडियो के लिए आपको उपलब्ध है। और यहाँ से आप इसको पावर देंगे, फाइव वोल्ट की अप्रॉक्स पावर चाहिए और इसका ये ऑन और ऑफ़ बटन है। तो यहाँ आपके पास ये उपलब्ध है। USB mini A type का, जो हम यहाँ इस तरह इसको कनेक्ट करेंगे और इससे फाइव वोल्ट के आपके चार्जर एडॉप्टर से इसको आप पावर दे सकते हैं, या आपके पास कोई चार्जर हो जिसका USB mini type A हो तो उससे आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और ये हमारे इस ऐसे सेट टॉप बॉक्स के लिए है ये converter जिनका AV होता है जहाँ HDMI नहीं दी नहीं देता। जैसे कि हमारे पास ये हमारा सेट टॉप बॉक्स है, इसमें आप देख रहे हैं कि यहाँ जो है HDMI का ऑप्शन नहीं है। ये ऐसे सेट टॉप बॉक्स के लिए हमारे पास ये हमको converter लगता है जिसका नाम है AV to VGA। अगर इस सेट टॉप बॉक्स में अगर HDMI port दिया रहता तो यहाँ हम सेम converter आता, बस इसके जगह आपको यहाँ HDMI उपलब्ध होता या USB उपलब्ध होता, तो यहाँ HDMI to VGA होता। अब इसका हम कनेक्शन देखेंगे कि इसको हम कनेक्शन कैसे करना है, इसको कनेक्शन कैसे दें। यहाँ VGA का जो ये पोर्ट दिया है इसके अंदर हम मॉनिटर से जो VGA आउटपुट आई है उसको हम कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद जो हमारे सेटअप बॉक्स से AV की तार आई है इसको हम यहाँ पुट कर देंगे। रेड और वाइट ऑडियो के लिए है और ये हमारा वीडियो के लिए। अब यहाँ इस converter को हम पावर, पावर सोर्स देंगे। होनी चाहिए पाँच वोल्ट इसका सोर्स है और ये ऑन ऑफ बटन हो गया। और इसके बाद यहाँ कने हम जो हमारे एक्सटर्नल स्पीकर हैं उसकी ऑडियो की आउटपुट इसमें हम कनेक्ट कर देंगे, ताकि हमारा जो ऑडियो चलेगा टीवी में वो स्पीकर के ज़रिए हमको सुनाई देगा। तो हमको एक्स्ट्रा स्पीकर जो है इसमें ऐड करने हैं।
अब हम सेट टॉप बॉक्स को भी पावर सोर्स दे देते हैं और उसके बाद ये मेरा यूपीएस है, इसके अंदर मैंने मॉनिटर का पावर सोर्स यहाँ दे दिया है और उसके बाद स्पीकर्स के लिए यहाँ भी एक स्विच मैंने इसको इनपुट किया है और इसी की जो आउटपुट है ऑडियो के लिए वही तार मैंने इसमें इनपुट की है। सो अब हम इसको पावर को ऑन करते हैं। अभी आप देख सकते हैं कि हमारा यूपीएस ऑन हो चुका है और उसके बाद हम यहाँ से हमारा सेट टॉप बॉक्स भी ऑन है। इसके बाद हम मॉनिटर को ऑन कर देते हैं। अब देखिए आप, हमारा मॉनिटर जो है वो पावर ऑन हो रहा है। अब यहाँ ये कुछ इस तरह बताएगा इनपुट नॉट सपोर्टेड, तो हम ये हमारे इस converter का जो पावर सोर्स है उसको ऑन कर देंगे। फिर उसके बाद आप देखिए ये कुछ इस तरह के ब्लू स्क्रीन दिखाएगा, सेवन ट्वेंटी पी में इसका रेजोल्यूशन ले रहा है। अब आपको अपने अब आपको अपने सेटअप बॉक्स के रिमोट से इसको ऑन कर देना है। तो आप देख सकते हैं जैसे ही आप ऑन करेंगे, जैसे ही इसको आप ऑन करेंगे तो आपका ये जो टीवी है वो आपके मॉनिटर में सक्सेस, और आप अभी साउंड भी देख तो आप देख सकते हैं यहाँ हमारा टीवी जो है वो चालू हो चुका है।
चटका देते हैं तो सेट बैट्समैन आउट हो जाएगा और जितने रन आप देख रहे हैं चेस करने का तो उसमें थोड़ी सी कटौती रहेगी।
सो गाइज़ ये हमारा इजी कन्वर्जन था। अगर आ, आपके पास एच डी एम आई है तो आप यहाँ H D M I to V G A का वाला converter लेंगे। अगर आपके बॉक्स में एच डी एम आई यहाँ कहीं उपलब्ध होगा, उसका पोर्ट यहाँ दिया होगा सेटअप बॉक्स में तो। So guys thank you for watching, please like, subscribe and share.